नमस्कार, मेरा नाम है आकांक्षा मिश्रा। Sanskriti IAS के places in news के एपिसोड 39 में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि इस सीरीज में हम क्या करते हैं, तो चर्चा में रहने वाले स्थानों की मानचित्र के माध्यम से बात करते हैं। इसी संदर्भ में आज हम चलेंगे मैक्सिको की खाड़ी की तरफ और बात करेंगे आखिर ये चर्चा में क्यों है और उसकी भौगोलिक अवस्थिति के बारे में सारी जानकारी लेते हुए चलेंगे। तो आइए बिना किसी देरी किए शुरू करते हैं और सबसे पहले देख लेते हैं खबर क्या है। अगर खबर की बात करें तो देखिए, बात कर रहे हैं Gulf of Mexico की और खबर क्या है? खबर ये है कि सबसे पहले अगर थोड़ा सा हम पीछे चले जाएं तो खबर ये है कि यूएसए के जो एडमिनिस्ट्रेशंस ने, उन्होंने प्लान किया था कि क्या किया जाएगा, Gulf of Mexico में जो ड्रिलिंग की जाती है उस क्षेत्र को क्या कर दिया जाएगा, कम कर दिया जाएगा। ऐसा निर्णय क्यों लिया गया था? इसलिए लिया गया था क्योंकि जो लुप्त प्राय प्रजाति है, किसकी प्रजाति है, वेल की प्रजाति है, उन्हें संरक्षित करने के लिए ये फैसला यूएसए द्वारा लिया जा रहा था। लेकिन जो संघीय न्यायालय है उसने इस फैसले को खारिज कर दिया। उसके बाद जो ऑयल कंपनीज हैं वो ऑफर कर रही है कितना, तो तीन सौ बयासी मिलियन यूएसडी क्या कर रही है, ऑफर कर रही है कि इस क्षेत्र में हमें क्या दिया जाए, तो ड्रिलिंग का अधिकार संरक्षित करने को दिया जाए। ये मामला क्या चल रहा है, तो Gulf of Mexico में चल रहा है। अगर हम बात करें किसकी, अगर Gulf of Mexico की हम लोकेशन की बात करें तो आपको कहाँ देखने को मिलता है, तो ये आपको अटलांटिक ओशन में देखने को मिलता है। कहाँ मिलता है, बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है। ऐसी छोटी छोटी चीज़ें जब हड़बड़ी में रहते हैं तो हम गलत करके आ जाते हैं, सब कुछ जानते हुए भी। कहाँ देखने को मिलेगा, तो आपको देखने को मिलेगा इसका लोकेशन कुछ यहाँ पर। ये क्या है, तो विश्व की सबसे क्या है, बड़ी खाड़ी है। तो इससे भी आपके परीक्षा के लिहाज से इंपॉर्टेंट हो जाता है। कहाँ इसका लोकेशन देखने को मिलेगा, तो आपको अटलांटिक ओशन में देखने को मिलेगा। यदि हम इसके सीमावर्ती क्षेत्रों की बात करें तो देख लीजिए कि किनसे किनसे ये अपनी सीमा साझा करता है। तो यदि हम बात करें उत्तर की तरफ चले तो आपको किसका लोकेशन देखने को मिलेगा, तो यूएसए का लोकेशन देखने को मिलेगा। वहीं यदि हम पश्चिम की तरफ चले तो आपको मैक्सिको का लोकेशन देखने को मिलेगा। दक्षिण की तरफ भी आपको मैक्सिको का ही विस्तार देखने को मिलेगा। वहीं यदि हम किसकी बात करें, पूर्व की बात करें तो आपको यहाँ पे फ्लोरिडा स्ट्रेट देखने को मिलेगा। स्ट्रेट क्या होता है, एक सकरा जल निकाय होता है जो दो बड़े जल निकायों को जोड़ने का काम करता है, वहीं दो भूभागों को अलग करने का काम करता है। यदि हम दो जल निकायों की बात करें तो Gulf of Mexico को ये जोड़ देता है किससे, तो अटलांटिक ओशन से जोड़ने का काम करता है। वहीं कौन से दो बड़े भूभाग है जिन्हें अलग करने का काम करता है, तो आप देख सकते हैं यूएसए का पार्ट जो है वो अलग हो जाता है किससे, तो क्यूबा से अलग हो जाता है। वहीं आपको यहाँ पे एक युकाटान चैनल देखने को मिलेगा किसके किसके बीच में, तो आपको ये मैक्सिको का दक्षिणी हिस्सा दिखाई दे रहा है, उसके पूर्वी हिस्से में और क्यूबा के पश्चिमी हिस्से के बीच में आपको क्या दिखाई देगा, तो युकाटान चैनल का लोकेशन दिखाई देगा। ये क्या करता है, तो ये कैरेबियन सी को जोड़ता है किससे, तो Gulf of Mexico से जोड़ने का काम करता है। क्या कह रही हूँ मैं कि फ्लोरिडा स्टेट क्या करता है, तो अटलांटिक ओशन को Gulf of Mexico से जोड़ने का काम कर रहा है। वहीं आप यहाँ पे देखेंगे युकाटान चैनल क्या कर रहा है, तो आपको Gulf of Mexico को ये जोड़ देता है, कैरेबियन सी से जोड़ता हुआ नजर आता है। अगर हम बात करें किसकी, गल्फ स्ट्रीम की बात करें, ये एक ऐसी गर्म जलधारा है जो कहाँ से निकलती है, तो ये Gulf of Mexico से ही निकलती है और कहाँ की तरफ जाती है, अगर आप देखेंगे तो नॉर्थ अमेरिका के आपको कहाँ दिखाई देगा, तो पूर्व में दिखाई देगा। और ये बढ़ती किस तरफ है, तो उत्तर पूर्व की तरफ बढ़ती है। यूरोप का आपको कौन सा हिस्सा दिखाई देगा, तो पश्चिमी हिस्से में आपको इसका विस्तार देखने को मिलेगा। क्यों महत्वपूर्ण है और ये क्या करती है, तो ये तापमान के संतुलन का काम करती है, तापमान के नियंत्रण का काम करती है। यदि हम बात करें तो ये जलधारा कहाँ से आ रही है, तो उष्णकटिबंधीय क्षेत्र से आ रही है, यानी गर्म जलधारा है जो ऊपर क्या करती है, तो तापमान वितरण का कार्य करती है, इसलिए गल्फ स्ट्रीम जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। आगे चलते हैं और बात कर लेते हैं बैरियर आइलैंड की। आपने अवरोधक द्वीप का नाम सुना होगा। अवरोधक द्वीप किसे कहते हैं? यदि मैं मान लूँ कि ये जो है वो क्या है, तो ये आपका यूएसए का इलाका है और ये जो है Gulf of Mexico का इलाका है। तो यदि इसके आगे पैरेलल डायरेक्शन में यदि रेत का जमाव हो गया और जमते जमते क्या कर दिया, वो आइलैंड का फॉर्म कर दिया, तो इसे क्या कहा जाता है, अवरोधक द्वीप कहा जाता है। अगर देखेंगे तो आपको यहाँ पे कई अवरोधक द्वीप जो देखने को मिलेंगे, यहाँ पर देखने को मिलेंगे। अवरोधक द्वीप जो है महत्वपूर्ण आपको कहाँ देखने को मिलेंगे, तो आपको Gulf of Mexico में ही विश्व भर के जो महत्वपूर्ण अवरोधक द्वीप है वो आपको यहाँ देखने को मिलेंगे। आपको क्या ध्यान रखना है, तो इससे इसका जो नॉर्थ से साउथ का लोकेशन है वो ध्यान रखना है। मैं क्या कह रही हूँ, तट के समानांतर जब बालू जन, जो जमा हो जाती है, यदि रेत जमा हो जाती है, रेत के जमाव के कारण जो द्वीप बनता है उसे क्या कहा जाता है, अवरोधक द्वीप कहा जाता है। अब आपका होमवर्क ये है कि आप एनसीईआरटी उठाइए इलेवेंथ क्लास की और आप देखिए कि लगून किसे कहा जाता है और इसका जवाब आपको कहाँ देना है, कमेंट बॉक्स पर देना है। तो हम बात कर रहे थे कि जो Gulf of Mexico के समानांतर जो बन रही है अवरोधक द्वीप बन रही है वो कौन-कौन सी है, तो सात आपको देखने को मिलेंगे। सबसे पहले आपको गैल्वेस्टन आइलैंड देखने को मिलेगा, फॉलेट्स आइलैंड देखने को मिलेगा, माटागोडा आइलैंड देखने को मिलेगा, सैन जोस आइलैंड देखने को मिलेगा, मस्टांग आइलैंड देखने को मिलेगा, पाद्रे आइलैंड देखने को मिलेगा और ब्राजोस आइलैंड आपको देखने को मिलता है। सबसे जो लंबा आपको यदि अवरोधक आइलैंड की बात करें तो आपको कौन सा आइलैंड है, ये विश्व भर की बात की जा रही है, पाद्रे आइलैंड जो है वो सबसे लंबा विश्व भर का अवरोधक द्वीप है, तो ये मार्क कर लीजिएगा। इतनी बातें क्लियर हो गई होगी तो आगे चलते हैं और बात करते हैं किसकी, दो रिवर आपको यहाँ पे ड्रेन होती हुई दिखाई देगी। कौन सी दो रिवर है? तो पहली जो रिवर है वो मिसिसिपी रिवर है, यहाँ से इसका फ्लो आपको देखने को मिलेगा और ये कहाँ जाके गिर जाती है? तो Gulf of Mexico में गिर जाती है। अब दूसरी रिवर कौन सी है वो देख लेते हैं। दूसरी जो रिवर है वो रियो ग्रांडे रिवर है। रियो ग्रांडे रिवर इसलिए भी इंपॉर्टेंट हो जाती है क्योंकि ये दो देशों के बीच में सीमा बनाने का काम करती है। कौन से दो देश हैं? तो यहाँ आप देखेंगे कौन से दो देश हैं। इसका बहाव आपको कुछ इस तरफ दिखाई देगा और ये कहाँ जाके गिर जाती है, तो इसका भी ड्रेन जो होता है वो Gulf of Mexico में होता है। दो देश कौन कौन से देश हैं? तो यूएसए और मैक्सिको के बीच में आपको क्या करती है, सीमा बनाने का काम करती है। कहाँ से उत्पन्न हो रही है, कहाँ से उद्गम हो रही है? तो उद्गम इसका होता है कहाँ से? तो पश्चिम कोलोराडो से इसका उद्गम होता है और कहाँ जाके इसका निकास होता है? तो Gulf of Mexico में जाकर गिर जाती है। दो रिवर की बात कर रहे हैं, एक मिसिसिपी रिवर की बात कर रहे हैं और एक रियो डी ग्रांडे रिवर जो है उसका ड्रेन कहाँ होता है? तो Gulf of Mexico में होता है। तो इतनी बातें आपको ध्यान रखनी है। और आज के लिए आपको छोड़ जाएंगे एक अभ्यास प्रश्न के साथ, जिसका उत्तर आपको कहाँ देना है? तो कमेंट बॉक्स पर देना है। परंपरा के अनुसार चलेंगे। कैसे परंपरा है हमारी कि जो कथन सही है वो बिल्कुल बढ़िया है, जो कथन गलत है वो क्यों गलत है, इसका जवाब आपको कहाँ देना होता है, कमेंट बॉक्स पर देना होता है। तो आइए देख लेते हैं प्रश्न क्या कह रहा है। मैक्सिको की खाड़ी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन क्या कह रहा है? यह प्रशांत महासागर का एक भाग है, ये कथन एक कह रहा है। फ्लोरिडा जलडमरू के माध्यम से यह अटलांटिक महासागर से जुड़ती है, ये कथन दो कह रहा है। कथन तीन की बात करें तो मैक्सिको की खाड़ी में गिरने वाली रियो डी ग्रांडे नदी जो है वो उत्तरी अमेरिका की दूसरी सबसे लंबी नदी है। वो आपसे क्या पूछ रहा है, ये सही है या गलत है? उपरोक्त कथनों में से कौन सा सही नहीं है? पीछे के जो शब्द है उसे खास गौर करना है। आपसे पूछा गया है कौन सा सही नहीं है। केवल एक, केवल दो और तीन, एक और तीन, एक दो तीन। तो इसका उत्तर आपको कहाँ देना है? कमेंट बॉक्स पर देना है। तो आज हमने बात की है Gulf of Mexico की, हमने खबर जाना है और उसकी भौगोलिक अवस्थिति जानी है। दो रिवर के बारे में जाना है, मिसिसिपी और रियो डी ग्रांडे रिवर, जिसका निकास कहाँ होता है? तो Gulf of Mexico में होता है। तो आज के लिए बस इतना ही। अगले एपिसोड में मिलेंगे किसी नई जगह के साथ, किसी नए खबर के साथ। आज के लिए मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।